जा रहे हैं लेकिन ना फिर साहित्य अपना काम यहीं करता है ठीक ढग से साहित्य का निर्मान होता है तो समाज भी ठीक ढग से चल सकता है एक दूसरे पर परस पर अवलम भी इस प्रकार का साहित्य और समाज का रिष्टा होता है और इसलिए मैंने कहा कि आत्मा और शरी इसका जो सम्मंद होता है वही सम्मंद साहित्य और समाज का होता है और इंदी सहित्य के ओर यह हम देखने की कोशिश करते हैं तो आधिकाल हो, भक्तिकाल हो, अधुनिक काल हो, इसमें जो सहित्य की सुर्जन हुआ है, वो सहित्य मैं ऐसा मानता हूँ कि हम लोगों के लिए दर्पड होता है, किस प्रकार का सहित्य है, और कौन किस प्रकार से द निकता है